देखिए, जब भी हिंद महासागर की बात होती है या हिंद महासागर में स्थित किसी देश की बात होती है, किसी द्वीप की बात होती है, तो भारत के हितों की सुरक्षा की बात जरूर होने लगती है, जरूर भारत के हितों की चर्चा होने लगती है। तो अभी हाल ही में चागोस द्वीप समूह की संप्रभुता को हस्तांतरित करने के लिए मॉरिशस और संयुक्त राज्य ब्रिटेन के बीच हाल ही में एक समझौता हुआ है और हिंद महासागर क्षेत्र के भू राजनीतिक परिदृश्य में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन का प्रतिनिधित्व भी करता है। भारत और मॉरिशस के बीच द्वीप समूह की सामरिक अवस्थिति को देखते हुए यह घटनाक्रम भारत के लिए अवसर भी है और चुनौती भी है, दोनों तरह है। मॉरिशस के नियंत्रण में आने से समुद्री निगरानी, संसाधनों का दोहन और विकास में द्विपक्षीय सहयोग बढ़ने की संभावनाएं हैं। और अगले निन्यानवे वर्षों तक डिएगो गार्सिया पर अमेरिका ब्रिटेन की सैन्य मौजूदगी जारी रहने से स्थिति थोड़ी कठिन, जटिल भी हो, हो गई है। और इस क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव के साथ साथ पश्चिमी सैन्य पदचिन्हों की दीर्घकालिक मौजूदगी के कारण भारत को अपने हितों का संरक्षण करते हुए और हिंद महासागर में स्थिरता को प्रोत्साहित करते हुए अपने संबंधों को सावधानीपूर्वक संतुलित भी करना होगा। तो क्यों जरूरी है, ये सवाल आता है ना कि भारत के लिए हिंद महासागर क्षेत्र इतना महत्व क्यों रखता है। इस पर भी हम लोग बात करेंगे, जानेंगे। हम लोग देखेंगे कि हिंद महासागर क्षेत्र में भारत के समक्ष कौन-कौन सी समस्याएं हैं, चुनौतियां हैं, उन चुनौतियों के बारे में भी बात करेंगे। और हम लोग देखेंगे कि हिंद महासागर क्षेत्र में भारत अपनी मजबूत स्थिति किस तरह से कर सकता है, क्या कदम उठा सकता है, तो उस पर भी बात करेंगे। और देखिए, इस तरह के टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, चाहे आप लोग सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर आप लोग स्टेट PCS एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। देखिए, हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखिए हमारा प्यारा भारत है, ये आपको हिंद महासागर देखने को मिल जाएगा। यहाँ आप देखिए चाइना है, ये हमारा इंडिया है, ये अरबी अरब सागर है, ये बंगाल की खाड़ी है, ये मालदीव दिखाई दे रहा है, ये डिएगो गार्सिया दिखाई दे रहा है और यहाँ आप लोगों को मॉरिशस देखने को मिल जाएगा। तो भारत के लिए हिंद महासागर क्षेत्र का क्या महत्व है? तो सामरिक समुद्री सुरक्षा। तो हिंद महासागर भारत की समुद्री सुरक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, जो संभावित खतरों के विरुद्ध एक प्रतिरोधक के रूप में कार्य करता है तथा नौसैनिक शक्ति के प्रदर्शन के लिए एक मार्ग भी है।
भारत का समुद्री सिद्धांत इस क्षेत्र में नेवल सुरक्षा प्रदाता के रूप में इसकी भूमिका पर बल देता है। भारत के पहले स्वदेशी निर्मित विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत का वर्ष 2022 में जलावतरण इसकी नौसैनिक क्षमताओं को महत्वपूर्ण रूप से अभिवर्धित करता है। नौसेना प्रतिवर्ष सत्रह बहुपक्षीय और बीस द्विपक्षीय अभ्यास आयोजित करती है, जो समुद्री सुरक्षा के प्रति उसकी प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करता है। वर्ष 2018 में स्थापित सूचना संलयन केंद्र हिंद महासागर क्षेत्र भारत की समुद्री क्षेत्र जागरूकता और क्षेत्रीय सुरक्षा प्रयासों के समन्वय की क्षमता को और समृद्धित करता है। आर्थिक जीवन रेखा, तो आप देखिए भारत का 80 परसेंट बाह्य व्यापार और 90 परसेंट ऊर्जा व्यापार इन्हीं समुद्री मार्गों से होता है। इसके अतिरिक्त हिंद महासागर के समुद्री व्यापार मार्ग महत्वपूर्ण आपूर्ति श्रृंखलाओं श्रृंखलाएं जो विश्व के लगभग 70 परसेंट कंटेनर यातायात का प्रबंधन भी करती है। केरल के विझिंजम जैसे गंभीर जल पतनों के विकास का उद्देश्य हिंद महासागर हिंद महासागर में क्षेत्रीय पोतांतरण बाजार को अधिक अधिकृत करना भी है। भारत की नीली अर्थव्यवस्था ब्लू इकोनॉमी, जिसका सकल घरेलू उत्पाद में लगभग चार परसेंट योगदान होने का अनुमान है, भारतीय महासागर संसाधनों के संवहनीय उपयोग पर केंद्रित है। सितंबर 2023 में होने वाले समझौता भारत मध्य पूर्व और आर्थिक गलियारा भारत की आर्थिक आकांक्षाओं में हिंद महासागर की भूमिका को अधिक रेखांकित भी करता है। ऊर्जा सुरक्षा की अगर बात करें तो भारत अपनी ऊर्जा सुरक्षा के लिए हिंद महासागर पर बहुत अधिक निर्भर करता है और इसका लगभग 80 परसेंट कच्चा तेल आयात इसी जलमार्ग से होता है। और आयात का मतलब होता है कि आप कुछ खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब होता है आप बेच रहे हैं। देश की बढ़ती ऊर्जा आवश्यकताओं के कारण ऊर्जा का संरक्षण आवश्यक हो गया है। हिंद महासागर में समुद्री संचार मार्ग महत्वपूर्ण है और भारत के सामरिक तेल निक्षेप जिनकी वर्तमान क्षमता पाँच दशमलव तैंतीस मिलियन टन है, आपूर्ति में व्यवधान की स्थिति में केवल नौ दशमलव पाँच दिन की सुरक्षा प्रदान करते हैं। भू राजनीतिक प्रभाव, तो आप देखिए हिंद महासागर भारत के लिए अपने भू राजनीतिक प्रभाव को बढ़ाने तथा क्षेत्र में चीन की बढ़ती उपस्थिति का मुकाबला करने के लिए एक मंच के रूप में कार्य करता है। स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स कार्यनीति के माध्यम से चीन के बढ़ते प्रभाव का मुकाबला करने के लिए भारत ने अपने नौसैनिक उपस्थिति बढ़ाई और सेशल्स, मॉरिशस, मालदीव जैसे देशों के साथ साझेदारी स्थापित की है। भारत की एक्ट ईस्ट और नेबरहुड फर्स्ट नीतियां समुद्री संयोजकता पर बहुत अधिक निर्भर भी करती हैं। और आप देखते हैं कि भारत सहित तेईस सदस्य देशों वाला हिंद महासागर रिम एसोसिएशन IORA क्षेत्रीय सहयोग में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह भी करता है। भारत के सैन्य रसद समझौतों का विस्तार जो अब क्षेत्र के दस देशों को सम्मिलित करता है और इसकी सामरिक अवगम्यता में अभिवृद्धि भी करता है। पर्यावरण एवं आपदा प्रबंधन। हिंद महासागर भारत की जलवायु स्थिरता और आपदा प्रबंधन प्रयासों के लिए महत्वपूर्ण भी है। भारत की 7,516 किलोमीटर लंबी तटरेखा बढ़ती समुद्र स्तर और चरम मौसम की घटनाओं के प्रति संवेदनशील भी है। भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना केंद्र सेवा केंद्र महासागर अनुवीक्षण और पूर्व चेतावनी प्रणालियों में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह भी करता है। आपदा रोधी अवसंरचना गठबंधन सीडीआरआई की बात हो रही है। जैसी पहलों में भारत का नेतृत्व क्षेत्रीय आपदा रोधी के प्रति उनकी उसकी प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करता है। और प्राकृतिक आपदाओं के प्रति देश की तीव्र प्रतिक्रिया, जैसा कि वर्ष 2019 में चक्रवात इडाई के बाद मोजाम्बिक को दी गई सहायता में देखा गया है, इस क्षेत्र में इसकी सॉफ्ट पावर को समर्थित भी करता है। और वैज्ञानिक अनुसंधान और अन्वेषण, हिंद महासागर वैज्ञानिक अनुसंधान और संसाधन अन्वेषण के लिए विस्थापित अवसर प्रदान करता है, जो भारत की तकनीकी उन्नति के लिए महत्वपूर्ण है। भारत के डीप ओशन मिशन का उद्देश्य गंभीर समुद्र के संसाधनों का अन्वेषण और उनका दोहन करना है। भारत के मत्स्य 6000 अक्टूबर 2024 के अंत में निर्धारित का परीक्षण है, जो 6000 मीटर की गहराई तक पहुँचने में सक्षम मानवयुक्त पनडुब्बी है और गंभीर समुद्र में अन्वेषण क्षमताओं में एक मील का पत्थर सी साबित हुआ है। मध्य हिंद महासागर घाटी में भारत द्वारा निर्मित पॉलीमेटेलिक नोड्यूल अन्वेषण जो पचहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है, उसे गंभीर समुद्र में खनन के लिए क्षेत्र खनन के क्षेत्र में अग्रणी बनाता है। सांस्कृतिक एवं प्रवासी संबंध, हिंद महासागर ऐतिहासिक रूप से सांस्कृतिक विनिमय का माध्यम रहा है, जिसने भारत की समुद्री विरासत और प्रवासी संबंधों को आकार दिया है। हिंद महासागर के तटीय देशों में भारत के प्रवासी और द्विपक्षीय संबंधों और विप्रेषण में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। वर्ष 2014 में शुरू की गई मौसम परियोजना जैसी पहलों के माध्यम से प्राचीन समुद्री संबंधों को पुनर्जीवित करना भारत की सांस्कृतिक राजनयिक को सुदृढ़ करता है। हाल ही में इसका उद्घाटन किया गया। फरवरी 2024 में अबू धाबी में बनने वाला बीएपीएस हिंदू मंदिर संयुक्त अरब अमीरात का पहला पारंपरिक हिंदू मंदिर है और हिंद महासागर से संबंधित स्थायी सांस्कृतिक संबंधों का प्रतीक भी है। अब बात आती है कि हिंद महासागर हिंद महासागर क्षेत्र में भारत के समक्ष प्रस्तुत होने वाली प्रमुख चुनौतियाँ क्या क्या है। तो एक तो चीन का बढ़ता प्रभाव। हिंद महासागर में चीन की बढ़ती उपस्थिति भारत के क्षेत्रीय प्रभाव के लिए एक बड़ी चुनौती बन गई है। स्टिंग ऑफ पल्स कार्यनीति, जिसमें आप देखिए ग्वादर पाकिस्तान, हम्बनटोटा श्रीलंका, क्याओ कप्यू ये म्यांमार जैसे पत्तनों में चीनी निवेश शामिल है और संभवतः भारत को घेरने की कोशिश समझी जाती है। जिबूती में चीन का पहला विदेशी सैन्य अड्डा जो 2017 से संचालन में है और क्षेत्र में इसकी बढ़ती नौसैनिक गतिविधियों गतिविधियाँ राजनीतिक परिदृश्य को और अधिक जटिल बनाती हैं। एक समुद्री सुरक्षा खतरे, तो भारत को समुद्री सुरक्षा संबंधी चुनौतियों का लगातार सामना करना पड़ रहा है, जिसमें समुद्री डकैती हो गई, आतंकवाद हो गया, हिंद महासागर में अवैध मत्स्य मत्स्यन शामिल है। हिंद महासागर क्षेत्र में आईओआर में समुद्री डकैती और सशक्त डकैती में वर्ष 2023 में 20 परसेंट की वृद्धि देखी गई है। साथ ही समुद्री अवसंरचना पर साइबर हमले जैसे उभरते खतरे भी बढ़ रहे हैं। दिसंबर 2023 में भारत के पश्चिमी तट के एमवी केम प्लूटो पर हमला समुद्री आतंकवाद की उभरती प्रकृति को रेखांकित करता है। सूचना संलग्न केंद्र हिंद महासागर हिंद महासागर क्षेत्र जैसे समुद्री क्षेत्र जागरूकता को बढ़ाने के भारत के प्रयासों को विविध डेटा स्रोतों को एकीकृत करने और साझेदार देशों के बीच वास्तविक समय की सूचना साझा करने को सुनिश्चित करने में चुनौतियों का सामना भी करना पड़ रहा है। पड़ोसी देशों के साथ भू राजनीतिक तनाव, कुछ हिंद महासागर पड़ोसी देशों के साथ तनावपूर्ण संबंध भारत की क्षेत्रीय नेतृत्व आकांक्षाओं के लिए चुनौती उत्पन्न करते हैं। मालदीव के साथ हालिया आप देखिए राजनयिक विवाद के कारण मालदीव पर्यटन का बहिष्कार करने का आह्वान किया गया है। यह घटना इंडिया आउट अभियान के साथ जलमाप चित्रण संबंधी सर्वेक्षण समझौते को नवीनीकृत न करने के मालदीव के निर्णय के साथ मिलकर भारत मालदीव के क्षेत्रीय संबंधों की भंगुरता को प्रदर्शित करता है। यद्यपि भारत और मालदीव मालदीव के राष्ट्रपति की हाल ही में भारत की यात्रा के बाद अपने संबंधों को पुनर्जीवित करने के लिए कार्य कर रहे हैं, फिर भी अभी एक लंबा रास्ता तय करना है तथा कई चिंताएँ भी शामिल हैं जिनका समाधान किया जाना है। क्योंकि आप देखते हैं कि जो मालदीव के नए राष्ट्रपति बने हैं ना, इनका झुकाव चाइना की तरफ देखा जा रहा था। और इसी प्रकार श्रीलंका के साथ चल रहा मछुआरों का मुद्दा, जिसमें केवल वर्ष 2023 में 100 से अधिक भारतीय मछुआरों को गिरफ्तार किया गया, विवाद का विषय बना हुआ है। ये तनाव हिंद महासागर में स्थित और स्थिर और सहयोगी पड़ोसी देशों पड़ोस देशों से अपने संबंधों के साथ संधारण के भारत के प्रयासों को जटिल बनाता है। संसाधनों के लिए प्रतिस्पर्धा, हिंद महासागर के विशाल संसाधन तीव्र तीव्र प्रतिस्पर्धा और संभावित संघर्षों का स्रोत बनते जा रहे हैं। भारत के गंभीर महासागर मिशन को चीन जैसे देशों से प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है, जिसमें पहले ही दक्षिण पश्चिमी हिंद महासागर कटक क्षेत्र में अन्वेषण अधिकार प्राप्त कर लिया है। आर्थिक हितों को पर्यावरणीय संवहनीयता संवहनीयता के साथ संतुलित करने के भारत के प्रयासों को, जैसा कि नीली अर्थव्यवस्था ढांचे के प्रति इसकी प्रतिबद्धता में देखा गया और कार्यान्वयन संबंधी चुनौतियों का सामना भी करना पड़ रहा है। जलवायु परिवर्तन और पर्यावरणीय ह्रास, तो हिंद महासागर क्षेत्र में जलवायु परिवर्तन के प्रभाव के प्रति अत्यधिक सुवेद है, जो भारत की तटीय सुरक्षा और अर्थव्यवस्था के लिए गंभीर चुनौतियाँ उत्पन्न कर रहा है। हिंद महासागर में समुद्र स्तर में वृद्धि का आधा कारण जल की मात्रा का विस्तार, क्योंकि महासागर तेजी से गर्म हो रहे हैं। चक्रवातों की बढ़ती आवृत्ति और तीव्रता, जैसे मई 2024 में चक्रवात रेमल भारत की आपदा प्रबंधन क्षमताओं पर दबाव डालती है। प्लास्टिक अपशिष्टों सहित समुद्री प्रदूषण, ए डब्ल्यू ई एफ दो हज़ार सोलह की रिपोर्ट के अनुसार हिंद महासागर में प्लास्टिक की दूसरी सबसे बड़ी मात्रा है। जैव विविधता और मत्स्य पालन के लिए खतरा है। भारत के प्रयास जैसे कि वर्ष 2019 में शुरू किया गया राष्ट्रीय तटीय मिशन, बहु एजेंसी प्रतिक्रियाओं के समन्वय और बड़े पैमाने पर हस्तक्षेप के लिए पर्याप्त निधियन चुनौतियों का सामना भी करता है। और आप देखिए समुद्री अवसंरचना और संयोजकता अंतराल, तो महत्वपूर्ण निवेश के बावजूद भारत को अभी भी हिंद महासागर में अपनी स्थिति का पूर्ण लाभ उठाने के लिए पर्याप्त समुद्री अवसंरचना विकसित करने में चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। सागरमाला कार्यक्रम की प्रगति धीमी रही, 2023 तक कुल परियोजनाओं में से केवल 25 परसेंट ही पूरी हो पाई है। और संयोजकता संबंधी समस्याएँ, विशेषकर अंडमान और निकोबार द्वीप जैसे द्वीपीय क्षेत्रों के साथ भारत की शक्ति प्रदर्शन और क्षेत्रीय संगठनों पर तुरंत तुरंत प्रतिक्रिया देने की क्षमता को सीमित करती है। और हाल ही में आप देखिए ट्रांसशिपमेंट हब की घोषणा की गई। ग्रेट निकोबार द्वीप समूह यद्यपि आशाजनक है, परंतु पर्यावरणीय चिंताओं और निधियन संबंधी चुनौतियों का सामना भी कर रहा है। एक गैर पारंपरिक सुरक्षा खतरे, हिंद महासागर में उभरते गैर पारंपरिक सुरक्षा खतरे भारत के लिए जटिल चुनौतियाँ भी प्रस्तुत करते हैं और इनमें समुद्री अवसंरचना के लिए साइबर सुरक्षा जोखिम शामिल है, जैसा कि वर्ष 2017 में जवाहरलाल नेहरू पतन न्यास पर रैनसमवेयर हमले से स्पष्ट है। और हिंद महासागर के मार्ग से मादक पदार्थों की तस्करी में वृद्धि हुई है तथा भारतीय जल क्षेत्र में लगभग 2500 किलोग्राम उच्च शुद्धता वाले मैथ मैथमटामाइन जब्त किया गया, जिसकी कीमत लगभग पंद्रह हजार करोड़ रुपए है और जिससे विधिक प्रवर्तन क्षमता पर दबाव पड़ा है। अवैध, गैर सूचित, अविनियमित मत्स्यन की जारी चुनौतियों के लिए उन्नत निगरानी और प्रवर्तन तंत्र की आवश्यकता भी है। विविध सामरिक साझेदारियों में संतुलन, तो भारत की चुनौती हिंद महासागर क्षेत्र में अपने प्रमुख सहयोगियों को अलग थलग किए बिना या फिर अपनी स्वायत्तता से समझौते किए बिना अपनी सामरिक साझेदारियों में संतुलन बनाए रखने में निहित है। अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया के साथ चतुर्भुज सुरक्षा वार्ता क्वाड भारत प्रशांत क्षेत्र में भारत की स्थिति को सुदृढ़ करने के साथ साथ चीन के विरुद्ध संभावित रोकथाम रणनीतियों के विषय में चिंताएँ भी बढ़ाती है। और देखिए क्वाड में चार देश शामिल हैं, एक तो आप देखिए भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका।
ब्रिक्स और एससीओ जैसे समूहों में भारत की भागीदारी, जिसमें चीन, रूस भी शामिल हैं, के लिए सावधानीपूर्वक राजनय संबंधी मार्गदर्शन की आवश्यकता भी है। एससीओ के बारे में याद रखिए, शंघाई सहयोग, शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है, पंद्रह जून 2001 में इसकी स्थापना हुई थी। चाइना, आप देखिए बीजिंग चाइना में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसमें Belarus, China, India, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan इसके मेंबर है। और इस तरह के आप देखिए संगठनों से भी क्वेश्चंस पूछ लेता है, तो आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। और ब्रिक्स ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो 16 जून 2009 में इसकी स्थापना हुई थी। अब इसमें आप देखिए नौ मेंबर हो चुके हैं, Brazil, Russia, India, China, South Africa, Iran, Egypt, Ethiopia, United Arab Emirates. मिस्र, ईरान, संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब और इथोपिया के ब्रिक्स में सम्मिलित होने से हिंद महासागर क्षेत्र में भारत की सामरिक गणना में जटिलता का एक और स्तर जुड़ गया। और चागोस द्वीप समूह, जिसमें डिएगो गार्सिया भी शामिल है, के संबंध में मॉरिशस ब्रिटेन के बीच हाल ही में हुआ समझौता भारत के लिए महत्वपूर्ण भू राजनीतिक चुनौतियां प्रस्तुत करता है, जबकि मॉरिशस को संप्रभुता का हस्तांतरण संभावित रूप से भारतीय प्रभाव के लिए नए मार्ग प्रशस्त कर सकता है, और जिसके अंतर्गत निन्यानवे वर्षों के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका ब्रिटिश सैन्य अड्डे की गारंटी के संचालन से पश्चिमी उपस्थिति जारी रहेगी। हिंद महासागर क्षेत्र में अपनी उपस्थिति सुदृढ़ करने के लिए भारत क्या कदम उठा सकता है? और आप लोगों को देखिए मालूम होना चाहिए, भारतीय महाद्वीप भी इसे कहते हैं आप लोग हिंद महासागर को। और ये आप देखिए विश्व का तीसरा सबसे बड़ा आप देखते हैं कि क्या है, महासागर है। पृथ्वी की सतह पर उपस्थित पानी का लगभग 20% भाग इसमें देखने को मिलता है। तो समुद्री अवसंरचना विकास का संवर्धन, तो भारत को अपने सागरमाला कार्यक्रम में तेजी लानी चाहिए तथा संयोजकता और आर्थिक गतिविधि को वर्धित करने वाली प्रमुख परियोजनाओं पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। म्यांमार में सितवे पतन तक अभिगम्यता प्राप्त हो गई है, जो कालादान मल्टी मॉडल ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट परियोजना का एक महत्वपूर्ण घटक है। बहत्तर हजार करोड़ रुपए के नियोजित निवेश के साथ ग्रेट निकोबार ट्रांस शिपमेंट हब के विकास को तीव्र करने में सामरिक रूप से महत्वपूर्ण मलक्का जलडमरू में भारत की समुद्री क्षमताओं में काफी वृद्धि होगी। नौसेना क्षमताओं में वृद्धि ये भारत को करना चाहिए। तो भारत को अपने नौसेना आधुनिकीकरण कार्यक्रम में तेजी लानी चाहिए तथा समुद्री और तटीय क्षमताओं पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। और इसमें आईएनएस विक्रांत जैसे अधिक स्वदेशी विमान वाहक पोतों के उत्पादन में तीव्रता तथा पनडुब्बी बेड़े, विशेष रूप से परमाणु ऊर्जा चाल, चालित पनडुब्बियों का विस्तारण भी शामिल है। मानव रहित प्रणालियों जैसे कि स्वायत्त जलमग्न संचाल संचारित वाहन और समुद्री गश्त ड्रोन में निवेश करने से निगरानी क्षमता में वृद्धि हो सकती है। हाल ही में आप देखते हैं कि संतानवे तेजस हल्के लड़ाकू विमान की अधिप्राप्ति के लिए दी गई मंजूरी दिसंबर 2023 में भारत की अपनी वायु शक्ति को वर्धित करने की प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करती है, जो हिंद महासागर में समुद्री क्षेत्र जागरूकता और शक्ति प्रक्षेपण के लिए महत्वपूर्ण है।
सामरिक समझौता साझेदारी का विस्तार। तो भारत को हिंद महासागर के प्रमुख देशों और क्षेत्रों से बाहर की शक्तियों के साथ सामरिक साझेदारी को सुदृढ़ करना जारी रखना चाहिए। फरवरी 2023 में घोषित भारत फ्रांस संयुक्त अरब अमीरात त्रिपक्षीय पहल ऐसी साझेदारी का एक प्रमुख उदाहरण है। और भारत को अन्य देशों के साथ भी इस प्रकार की व्यवस्था पर कार्य करना चाहिए, जिससे संयुक्त नौसैनिक अभ्यास हो गए, खुफिया जानकारी साझा करने, क्षमता निर्माण पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। त्रिकोमाली तेल टैंक फार्म को संयुक्त रूप से विकसित करने के लिए श्रीलंका के साथ हाल ही में हुआ समझौता प्रदर्शित करता है कि किस प्रकार सामरिक साझेदारी से ठोस आर्थिक लाभ प्राप्त किया जा सकता है। अक्टूबर 2024 में भारत मालदीव की हालिया चर्चाओं के परिणाम स्वरूप प्रमुख समझौते हुए, जिसमें आप देखिए 30 अरब रुपए और चार सौ मिलियन अमेरिकी डॉलर का मुद्रा विनिमय विनिमय सौदा, मुक्त व्यापार समझौता, चर्चाएँ और विधि परिवर्तन सहयोग तथा अवसंरचना परियोजनाओं जैसे मालदीव तटरक्षक पोत की मरम्मत, रुपे कार्ड का शुभारंभ, हनी माधु विमानपत्तन पर 700 आवास इकाइयों और एक रनवे, नए रनवे का उद्घाटन भी शामिल है। ये घटनाक्रम क्षेत्र में संवहनीय सहभागिता के महत्व को रेखांकित करती है। और आप देखिए समुद्री क्षेत्र जागरूकता जागरूकता का या आप देख रहे हैं सुदृढ़ीकरण। भारत को तटीय रडार स्टेशनों के नेटवर्क का विस्तार करके तथा उन्नत उपग्रह और एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित निगरानी प्रणालियों को एकीकृत करके अपनी समुद्री क्षेत्र जागरूकता क्षमताओं को और अधिक विकसित करना चाहिए। और सूचना संलग्न केंद्र हिंद महासागर क्षेत्र को वास्तविक समय डेटा प्रसंस्करण क्षमताओं के साथ उन्नत किया जाना चाहिए और हिंद महासागर के अधिक तटीय राज्यों के साथ साझेदारी का विस्तार भी किया जाना चाहिए। राष्ट्रीय समुद्री क्षेत्र जागरूकता ग्रिड जैसे परियोजनाओं का कार्यान्वयन, जिसका उद्देश्य नौसेना और तट रक्षक स्टेशनों को आपस में जोड़ना, भारत की स्थिति जन जागरूकता का महत्वपूर्ण रूप से संवर्धित कर सकता है। और इसरो के ओशन सेट तीन उपग्रह का हाल ही में किया गया प्रमोचन इस दिशा में एक कदम है और इसके बाद अधिक विशिष्ट समुद्री निगरानी उपग्रह का प्रमोचन प्रमोचन किया जाना चाहिए। सामरिक द्वीप क्षेत्रों का विकास, तो आप देखेंगे कि भारत को भारत को अपने सामरिक द्वीप क्षेत्र, विशेष रूप से अंडमान और निकोबार द्वीप समूह एवं लक्षद्वीप के विकास में तेजी लानी चाहिए। इसमें सैन्य अवसंरचना का वर्धन, संयोजकता में सुधार, संवहनीय आर्थिक विकास का संवर्धन शामिल है। अन्य द्वीपों में भी सामरिक पहल की जानी चाहिए, जिसमें दोहरे उपयोग वाली हवाई पट्टियाँ और नौसैनिक सुविधाओं का विकास शामिल है। इन क्षेत्रों के लिए एकीकृत द्वीप प्रबंधन योजनाओं का क्रियान्वयन, जिसमें पर्यावरण संरक्षण के साथ सामरिक हितों को संतुलित करने पर ध्यान केंद्रित किया जाना चाहिए, को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। समुद्री साझेदारी का विस्तार, तो आप देखते हैं कि भारत को हिंद महासागर के तटीय राज्यों प्रमुख शक्तियों के साथ नौसैनिक अभ्यास, संयुक्त गश्त और क्षमता निर्माण पहल के माध्यम से अपनी समुद्री साझेदारी को मजबूत करना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया को स्थायी सदस्य के रूप में शामिल करने के लिए मालाबार अभ्यास का विस्तार एक सकारात्मक कदम है।
और सागर क्षेत्र सागर क्षेत्र में सभी के लिए सुरक्षा विकास सिद्धांत जैसे पहलों को ठोस कार्यों द्वारा समर्थित किया जाना चाहिए। जैसे छोटे द्वीप देशों को उनकी समुद्री क्षमताओं का निर्माण करने के लिए गश्ती जहाज़, प्रशिक्षण और तकनीकी सहायता प्रदान करना चाहिए। नीली अर्थव्यवस्था पहल में निवेश तो भारत को अपनी नीली अर्थव्यवस्था एजेंडे को आक्रामक रूप से अग्रसित करना चाहिए, जिसमें समुद्री संसाधनों के संवहनीय दोहन, तटीय और समुद्री पर्यटन के विकास एवं समुद्री जैव प्रौद्योगिकी के संवर्धन पर ध्यान केंद्रित किया जाना चाहिए। गंभीर समुद्र में खनन, समुद्री जल कृषि, अपतटीय नवी नवीकरणीय ऊर्जा जैसे क्षेत्रों में निजी क्षेत्र की भागीदारी को प्रोत्साहित करने से नवाचार तथा आर्थिक विकास को उत्प्रेरित किया जाना चाहिए। आपदा प्रतिक्रिया क्षमताओं में वृद्धि तो प्राकृतिक आपदाओं के प्रति हिंद महासागर की सुविधता को देखते हुए भारत को अपनी क्षेत्रीय आपदा प्रतिक्रिया क्षमताओं को और विकसित करना चाहिए। और इसमें आप देखिए समुद्री आपदाओं के लिए राष्ट्रीय आपदा प्राधिकरण बल की क्षमता का विस्तार करना और सामरिक स्थानों पर अग्रिम परिचालन अड्डे स्थापित करना चाहिए। सागर पहल के तहत मानवीय सहायता पहुँचाने के लिए 22 मार्च 2021 को आईएनएस जलाश्व का मेडागास्कर के अहोल आला पतन में आगमन भारत की क्षेत्रीय अभिगम्यता को सुदृढ़ करने की दिशा में एक सकारात्मक कदम था, मज़बूत करने की दिशा में। तो यही कहानी है हिंद महासागर से जुड़ी हुई। देख रहे हैं, ये है हिंद महासागर। आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं। धन्यवाद।